Drishti PCS के daily pcs gk programm में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न से, जिसमें हमने आपसे पूछा था the preparedness and resilience of emerging threats यानी पर्ट पहल किसके द्वारा लॉन्च की गई है। आपके ऑप्शन थे ऑप्शन ए विश्व बैंक, ऑप्शन बी विश्व स्वास्थ्य संगठन, ऑप्शन सी यूनिसेफ या फिर ऑप्शन डी जर्मन वॉच। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी विश्व स्वास्थ्य संगठन। आप में से कई व्यूअर्स ने इस प्रश्न का एकदम ठीक जवाब दिया है। इसी तरह अपने सुझाव, प्रतिक्रिया और जवाब हमें भेजते रहिए, हमें इसका इंतजार रहता है। चलिए अब आगे की बात को एक्सप्लेनेशन से समझते हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ ने भविष्य में कोविड नाइन्टीन जैसी घातक महामारियों से बचाव के लिए पर्ट पहल की शुरुआत की है। यह अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य विनियम यानी I H R 2005 के तहत संचालित होती है, जो सार्वजनिक स्वास्थ्य आपात स्थितियों के प्रबंधन हेतु एक महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय कानूनी साधन है। पहल की घोषणा जिनेवा, स्विट्जरलैंड में आयोजित global meeting for future respiratory pathogen pandemic में की गई थी। इस तरह प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी विश्व स्वास्थ्य संगठन। चलिए अब शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की। तो आज के एपिसोड का पहला प्रश्न है, हाल ही में किस अंतरिक्ष एजेंसी ने एक नया लो कॉस्ट स्टार सेंसर का पहला परीक्षण लॉन्च सफलतापूर्वक आयोजित किया? आपके ऑप्शन है नासा, इसरो, यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी या फिर रॉसकॉस्मोस। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी इसरो। हाल ही में इसरो ने एक नया लो कॉस्ट स्टार सेंसर का पहला परीक्षण लॉन्च सफलतापूर्वक आयोजित किया। ये Indian Institute of Astrophysics I I A के खगोलविदों द्वारा ऑफ द शेल्फ घटकों से विकसित एक नया कम लागत वाला स्टार सेंसर है। इस पेलोड को स्टार बेरी सेंस नाम दिया गया है। इसे P S L V C fifty five पर लॉन्च किया गया था। इस पेलोड का मुख्य कार्य जल्दी और सटीक रूप से गणना करना है कि उपग्रह कहाँ संकेत दे रहा है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी इसरो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए I M E 2023 का आयोजन कहाँ किया गया है? आपके ऑप्शन है हिंद महासागर, प्रशांत महासागर, दक्षिण चीन सागर या फिर अटलांटिक महासागर। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी दक्षिण चीन सागर। चलिए एक्सप्लेनेशन से आगे की बात को समझते हैं। 2 से 8 मई 2023 तक I M E 2023 का आयोजन किया जा रहा है। इसका पूरा नाम आसियान भारत समुद्री अभ्यास यानी आसियान इंडिया मैरीटाइम एक्सरसाइज है। यह ए I am ई का पहला संस्करण है। इसका आयोजन दक्षिण चीन सागर में किया जा रहा है। इसमें भाग लेने के लिए भारतीय नौसेना के जहाज I N S Satpura और I N S Delhi Singapore पहुंच गए हैं। ए I am ई 2023 भारतीय नौसेना और आसियान नौसेनाओं को एक साथ मिलकर काम करने और समुद्री क्षेत्र में निर्बाध संचालन करने का अवसर प्रदान करेगा।
इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, दक्षिण चीन सागर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीत ज्वर किसके द्वारा फैलता है? आपके ऑप्शन है मादा क्यूलेक्स, मादा एनोफिलिस, मादा एडीज या फिर घरेलू मक्खी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, मादा एडीज। हाल ही में सूडान से आने वाले भारतीयों को पीत ज्वर यानी येलो फीवर की वजह से क्वारंटाइन किया गया है। येलो फीवर वायरस द्वारा उत्पन्न होने वाला एक तीव्र हेमरेजिक रोग है जो मनुष्यों में संक्रमित मच्छर के काटने से होता है। एडीज इजिप्टी प्रजाति के संक्रमित मच्छर वायरस से फैलाते हैं। इसका लक्षण बुखार, सिरदर्द, पीलिया के लक्षण, मांसपेशियों में दर्द, मतली, उल्टी, थकान, लीवर और किडनी से संबंधित कार्यप्रणाली का ठप पड़ना आदि है। वायरस अफ्रीका और मध्य और दक्षिण अमेरिका के उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में स्थानिक है। टीकाकरण इसे रोकने का सबसे महत्वपूर्ण तरीका है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, मादा एडीज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुप्रीम पहल निम्नलिखित में से किस मंत्रालय द्वारा शुरू की गई है? आपके ऑप्शन है सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय, संचार एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय, सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम मंत्रालय या फिर विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय। विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने support for upgradation, preventive repair and maintenance of equipments यानी सुप्रीम पहल शुरू की है। इसके तहत मौजूदा विश्लेषणात्मक उपकरण सुविधाओं यानी एनालिटिकल इंस्ट्रूमेंटेशन फैसिलिटीज यानी एआईएफ की क्षमताओं को बढ़ाने हेतु मरम्मत, उन्नयन, रखरखाव के लिए वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थानों में ऐसी सुविधाओं के लिए सुप्रीम पहल के तहत धन हेतु आवेदन किया जा सकता है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय। अगला प्रश्न है, सीएसटीओ यानी सामूहिक सुरक्षा संधि संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? आपके ऑप्शन है मास्को, बीजिंग, टोक्यो या फिर ताशकंद। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, मास्को। सीएसटीओ यानी सामूहिक सुरक्षा संधि संगठन यह छह देशों का एक अंतर सरकारी सैन्य गठबंधन है। वर्तमान में आर्मेनिया, बेलारूस, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, रूसी संघ और ताजिकिस्तान इसके सदस्य हैं। इसका गठन वर्ष 2002 में हुआ था। इसे ताशकंद पैक्ट या ताशकंद संधि के रूप में भी जाना जाता है। इसका उद्देश्य साइबर सुरक्षा और स्थिरता, अंतर्राष्ट्रीय और क्षेत्रीय सुरक्षा को मजबूत करना, स्वतंत्रता की सुरक्षा, सदस्य देशों की क्षेत्रीय अखंडता और संप्रभुता को सुनिश्चित करना है। इसका मुख्यालय रूस की राजधानी मास्को में स्थित है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, मास्को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय लघु बचत कोष यानी एनएसएसएफ की स्थापना कब की गई थी? आपके ऑप्शन है 2002, 1995, 1999 या फिर वर्ष 2000। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, वर्ष 1999।
भारत में राष्ट्रीय लघु बचत कोष यानी एनएसएसएफ की स्थापना 1999 में की गई थी। राष्ट्रीय लघु बचत कोष निगरानी और निवेश नियम 2001 के तहत वित्त मंत्रालय आर्थिक मामलों का विभाग इस कोष को प्रशासित करता है। राष्ट्रीय लघु बचत कोष का उद्देश्य भारत की संचित निधि से छोटी बचत लेन देन को हटाना और पारदर्शी तथा आत्मनिर्भर तरीके से उनका संचालन सुनिश्चित करना है। अतः विकल्प सी सही है, यानी इस प्रश्न का सही उत्तर हुआ विकल्प सी वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व अस्थमा दिवस 2023 कब मनाया गया है? आपका ऑप्शन है 10 अप्रैल, 2 मई, 3 मई या फिर 30 अप्रैल। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी 2 मई। विश्व अस्थमा दिवस प्रतिवर्ष मई महीने के मंगलवार को पूरे विश्व में मनाया जाता है। इस वर्ष 2 मई को यह दिवस मनाया गया है। इसका उद्देश्य अस्थमा पर ध्यान देना और लोगों को इस पुरानी स्वास्थ्य स्थिति और उसके उपचार के बारे में शिक्षित करना है। विश्व अस्थमा दिवस 2023 की theme asthma care for all है। अस्थमा एक दीर्घकालिक श्वसन रोग है जो फेफड़ों में वायुमार्ग को सूजन और सकरा कर देता है। विश्व अस्थमा दिवस एक वार्षिक कार्यक्रम है जिसे उन्नीस सौ तिरानवे से ग्लोबल इनिशिएटिव फॉर अस्थमा यानी जी I N A द्वारा स्थापित किया गया है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी 2 मई। अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए घटनाक्रमों पर विचार कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर उन्हें कालानुक्रम में व्यवस्थित करें। पहला है बंगाल विभाजन, दूसरा है केंद्र सरकार की राजधानी का कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरण, congress ka vibhajan या फिर मुस्लिम लीग का गठन। आपको जो कूट दिए गए हैं वो है एक दो तीन चार, एक तीन दो चार, एक चार तीन दो या फिर एक चार दो तीन। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी एक चार तीन दो। बंगाल विभाजन को 16 अक्टूबर 1905 को लागू किया गया। इतिहास में इसे बंग भंग के नाम से भी जाना जाता है। मुस्लिम लीग का गठन 1906 में किया गया था। लीग में आगा खां, ख्वाजा सलीमुल्लाह और मोहम्मद अली जिन्ना समेत कई नेता शामिल थे। कांग्रेस का विभाजन दिसंबर 1907 में सूरत अधिवेशन के दौरान हुआ। इस अधिवेशन की अध्यक्षता रासबिहारी घोष ने की थी। 1911 में ब्रिटिश सरकार ने केंद्र सरकार की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित की थी। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी एक चार तीन दो। चलिए हम पहुंच गए एपिसोड के अंतिम प्रश्न पर। तो अंतिम प्रश्न है, भारत की पहली अंडर सी टनल कहाँ बनाई जा रही है? आपके ऑप्शन है मुंबई, कोलकाता, विशाखापत्तनम या फिर चेन्नई। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए मुंबई। चलिए एक्सप्लेनेशन देखते हैं। दक्षिण मुंबई में भारत की पहली अंडर सी ट्विन सुरंगें यानी अंडर सी टनल पूरी होने के करीब है। ये सुरंगें गिरगांव मरीन ड्राइव से आगे के पास से शुरू होती हैं और गिरगांव चौपाटी और मालाबार हिल की ओर बढ़ती है तथा ब्रीच कैंडी के प्रियदर्शनी पार्क पर समाप्त होती हैं। सुरंगों का व्यास बारह दशमलव एक नौ मीटर और ये समुद्र में सत्रह से बीस मीटर नीचे हैं और लगभग एक किलोमीटर का हिस्सा समुद्र के नीचे है। सुरंग के एंट्री और एग्जिट पॉइंट पर अगला हिस्सा फाइबर ग्लास का बना होगा। दक्षिण कोरिया स्थित योशिन इंजीनियरिंग कंपनी परियोजना प्रबंधन सलाहकार यानी पीएमसी है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए मुंबई। चलिए अब नोट कर लीजिए आज के एपिसोड का अभ्यास प्रश्न। तो अभ्यास प्रश्न है, विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाएगा? आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए दो मई, ऑप्शन बी तीन मई, ऑप्शन सी चार मई या फिर ऑप्शन डी पांच मई। तो व्यूअर्स इस प्रश्न का जवाब कमेंट बॉक्स में देना ना भूलें। जल्द ही मिलते हैं नए एपिसोड में कुछ और नए सवालों के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया।